रेमंड के स्टॉक को लेके आइए। अभी अभी शरद बता रहे थे कि उनका जो मैरिटल इश्यूज टॉप मैनेजमेंट में है, जिसकी वजह से नर्वसनेस आई थी स्टॉक में, वहाँ एक सेटलमेंट होने की गुंजाइश बन रही है। या, या आपको याद होगा रेमंड चेयरमैन से उनकी उनकी पत्नी ने 75% कंपनी की मांग की थी पहले। अगर आप देखें स्टॉक को लास्ट छः महीने में तो बाईस सौ रुपये के का टॉप बना के स्टॉक करीब 30 परसेंट नीचे गिरा है और करीब करीब 1480 का लो बना है फ्राइडे को। आ, संतोष, इस भाव से आप रेमंड को खरीदेंगे?
अच्छा, एक टेम्पररी बाउंस बैक की मैं उम्मीद कर सकता हूँ, क्योंकि जिस जगह से उस फ्राइडे के दिन बाउंस बैक किया था एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था, तो यहाँ से एक बाउंस बैक आ सकता है। ऊपर में आपको 1650 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं, बट अभी इसके ऊपर सस्टेन करना थोड़ा सा मुश्किल होगा क्योंकि ओवरऑल स्ट्रक्चर वीक है, एक प्रोबेबल, प्रोबेबल टारगेट जो नीचे का आ रहा है चौदह सौ रुपए तक का आ रहा है, तो मेरे हिसाब से अवॉइड करना चाहिए। अगर कोई बाउंस बैक भी मिलता है तो ऊपर के लेवल पर सेलिंग प्रेशर का रिस्क रहेगा।
सीमेंस में जो न्यूज़ आई है, जो उनका पेरेंट ग्रुप है, एक इंटर एससी ट्रांसफर ही है ये, लेकिन वैल्यू अनलॉकिंग की भी बात की जा रही है। क्या सीमेंस में, और ये थोड़ा सा डिस्काउंट पर भी है ये ट्रांसफर, क्या ये इससे आज किस तरह का ट्रेड मोमेंटम बन सकता है सीमेंस के स्टॉक पर? एक बार आप संतोष बताएंगे कैसे दिख रहे हैं चार्ट्स?
यस प्रियंका, वैसे कैपिटल गुड्स थीम आज बस करेगी और सीमेंस का स्ट्रक्चर अच्छा ही अंडर परफॉर्म किया था बीच में जब न्यूज आई थी पहले भी इसमें इसी तरह की, लेकिन स्टॉक का स्ट्रक्चर अच्छा है। थर्टी एट फिफ्टी का इमीडिएट टारगेट नजर आता है। जैसे ये थर्टी एट फिफ्टी निकालेगा स्टॉक में फिर एक नए हाई देखने को मिल सकते हैं, तो थोड़ा सा लंबा पोजिशनल नजरिया रख के इसमें खरीदारी कर सकते हैं। नीचे अब लगता है पैंतीस सौ रुपये अच्छा सपोर्ट का काम करेगा, उसके नीचे स्टॉक जाने की उम्मीद नहीं लग रही है, लेकिन पोजिशनली रखते हैं तो ऊपर में बड़े टारगेट देखने को मिल सकते हैं।